नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ओनली pcs पे। देखिए, आज हम बात करेंगे Uppcs pre 2019 और 2020 के बारे में। strategy हमारी क्या होनी चाहिए, क्या रणनीति हमें अपनानी चाहिए, क्या-क्या बुक लिस्ट होनी चाहिए हमारी और किस तरीके से हमें पढ़ना चाहिए, तो ये सारी चीज़ों के बारे में हम जानेंगे। इससे पहले हम लोग pcs एग्जाम के बारे में जान लेते हैं कैसे होता है। आपको पता है कैलेंडर एक साथ जारी हो चुका है, आपने देख भी लिया होगा 2019 और 2020 का कब कब परीक्षा होनी है। तो अब आपके पास समय पर्याप्त है, आप तैयारी इतने हाई लेवल पे कर दीजिए, युद्ध स्तर पे तैयारी शुरू कर दीजिए कि आपका जब टाइम आए तब तक तैयारी आपकी 2-3 बार रिवीजन हो जाना चाहिए। तो देखिए, pcs 3 स्टेज में होता है, एक तो प्री होता है और मेंस होता है और आपका इंटरव्यू होता है, है ना। तो यहाँ पे हम लोग बात करेंगे विशेष तौर पे प्री की, ठीक। मेंस की क्या होनी चाहिए वो हम नेक्स्ट वीडियो में कभी बात करेंगे इस पे। तो प्री में आपको पता है कि दो पेपर होते हैं प्री में, एक आपका होता है फर्स्ट जीएस और सेकंड जीएस पेपर, जिसे सी सेट भी बोला जाता है। अब देखिए, ये होता है क्वालिफाइंग नेचर का, इसमें आपको 100 क्वेश्चन रहते हैं और जिसमें से 33% लाना होता है तो ये क्वालिफाई हो जाता है और नॉर्मली सबका हो ही जाता है क्वालिफाई। इसमें आपका जो रहता है सी सेट में मैथ आता है, रीजनिंग आती है, हिंदी आती है और आपका जो कॉम्प्रिहेंशन आते हैं वो इंग्लिश थोड़ी सी आती है। तो ये आपका अगर तैयार है तो आप बेसिकली कर ले जाएंगे इसको। हिंदी के देखिए काफ़ी क्वेश्चन रहते हैं, 15 से 20 क्वेश्चन रहते हैं आपके हिंदी से ही, और आपके जो कॉम्प्रिहेंशन है वो भी काफ़ी इजी रहते हैं, बहुत आसान रहते हैं। पुराने पेपर आप उठा के देख लीजिएगा, नॉर्मली सॉल्व कर लेंगे, और रीजनिंग भी बहुत आसान रहती है। तो आपको 33 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, आप यहाँ से कर लेंगे। अगर आपका मजबूत नहीं है तो आप इसको थोड़ा सा ध्यान इस पर दे सकते हैं। बाकी बात करेंगे हम जीएस फर्स्ट पेपर की, क्योंकि ये वाला पेपर काउंट नहीं होता है आपकी मेरिट में, तो काउंट होता है ये वाला। क्वालिफाई करना है आपको प्री, तो ये इसी के नंबर आपके जोड़े जाते हैं जीएस फर्स्ट पेपर के। इसमें क्या-क्या आता है आपका, तो ये जो स्क्रीन पे आपको, आपको दिख रहा है इतिहास, भूगोल, ये सारी चीज़ें आपकी किस में आती हैं, प्री में जीएस के फर्स्ट पेपर में, ठीक है। इस पे ही आपकी डिपेंड करती है कट ऑफ, इसी से बनती है। चलिए अब हम देखते हैं कि पढ़ना ये क्या है और रणनीति क्या होनी चाहिए हमारी, इन सब पे अब बात करते हैं। अब आपको पता लग गया एक स्ट्रक्चर के pcs का एग्ज़ाम किस लेवल पे होता है। इन, इनकी बुक कौन-कौन सी होनी चाहिए वो देख लेते हैं हम लोग। और पढ़ना क्या है, देखिए हिस्ट्री की बुक अगर आपको लेनी है तो ये स्पेक्ट्रम की बुक ले सकते हैं, आधुनिक भारत की बहुत अच्छी है, बहुत ही बेस्ट बुक बोली, बोली जाएगी ये बुक, क्योंकि इसमें आपको कुछ अलग से नहीं पढ़ना है। अगर आप पढ़ लेते हैं इसको तो आपकी जो फ्रीडम मूवमेंट है, जो आंदोलन है आपके, वो भी इसी में कवर हो जाएंगे, ठीक है ना। और देख लेते हैं एस के पांडे जी की बुक है, उनको भी देख लेते हैं, वो भी काफ़ी अच्छी।
देखिए एस के पांडे जी की बुक है प्राचीन कालीन भारत पे, ये विशेष फोकस, ये बहुत अच्छी बुक है। तो आपको मालूम है कि 25 क्वेश्चन ऑलमोस्ट आपके इतिहास से ही रहते हैं, तो इतिहास में लगभग बराबर ही रहते हैं। प्राचीन काल, मध्यकाल और आधुनिक काल तीन भागों में बांटा गया है, तो तीनों से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको किसी भी पोर्शन को ढीला नहीं छोड़ना है, आपको मजबूत रखना है सारे पार्ट को, लेकिन विशेष तौर पे आप आधुनिक भारत पे फोकस करके चल सकते हैं, वहाँ से थोड़ा वेटेज बढ़ जाता है उसका, थोड़े क्वेश्चन ज़्यादा आ जाते हैं वहाँ से। तो आपको आधुनिक काल अच्छे से पढ़ना है, ये भी प्राचीन और मध्यकालीन अच्छे से ही पढ़ना है ये भी, क्योंकि एक एक क्वेश्चन की फाइट होती है इसमें। तो ये प्रा, ये प्राचीन काल का हो गया, ये आपको मध्यकाल मध्यकाल का भी एस के पांडे जी का ले लीजिए, काफ़ी बेस्ट है, यहाँ से क्वेश्चन डायरेक्ट मिल जाते हैं। आधुनिक काल का भी ले सकते हैं आप एस के पांडे जी का। तो ये हो गई हिस्ट्री की बात, क्यों हिस्ट्री का पोर्शन बहुत आता है, आपको इसे मिस नहीं करना है। नेक्स्ट बात करते हैं दूसरे सब्जेक्ट की। इसके साथ ही आपको करना क्या है, ये पढ़ने के बाद में आपको पुराने क्वेश्चनों का रिवीजन तो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस एग्जाम में 50 से लेके 60% क्वेश्चन आपके रिपीटेड आते हैं, जो पुराने पूछे गए हैं वही रिपीट हो जाते हैं। तो आपको इतिहास का ये घटना चक्र का पॉइंट ये है पूर्वावलोकन, इसको आप ले सकते हैं। इसमें अब रिवीजन नोट्स भी दे दिए गए हैं, काफ़ी बेस्ट है। यहाँ से क्वेश्चन आप अच्छे से इसको कवर कर लेंगे, काफ़ी मोटा है लेकिन क्योंकि हिस्ट्री हैवी ब्रॉड, तो यहाँ से आपको क्वेश्चन डायरेक्ट रिपीट हो जाते हैं, तो इसको अच्छे से फोकस करना है। इसके साथ ही ये सारे घटना चक्र आपको ले लेने हैं जितने भी हैं इसके पोर्शन। और ये पॉइंटर नाम से आया था, इन्हीं घटना चक्रों का जो ये पॉइंटर में बना दिया, ये शॉर्ट में बहुत, तो इसको आप पढ़ सकते हैं लेके, जल्दी से हो जाएगा ये तो चालीस चालीस पचास पचास पेज का ये। तो इसके वीडियो भी इस पे चैनल पे पड़े हुए हैं, उनको भी आप देख सकते हैं सारे। ये आप हो सकता है कि मार्केट में ये ना मिले पॉइंटर, तो वो आपको ले लेने हैं और इनको आपको इस चैनल के माध्यम से पढ़ लेना है। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग क्या-क्या आपको और देखना है। अगर ज्योग्राफी की बात की जाए तो ज्योग्राफी में भी क्वेश्चन अच्छे खासे रहते हैं, इस यहाँ से भी आप डायरेक्ट कर सकते हैं अगर इसको अच्छे से पढ़ लेते हैं। <clears throat> सॉरी, महेश बर्णवाल की बुक है ये, इसको ले लीजिए आप। इसके साथ में ही आपको करना क्या है, ये ऑक्सफोर्ड का एटलस लेके चलना है साथ में अपने, इससे आपकी मैपिंग बेस्ट होनी चाहिए, मैपिंग से ही क्वेश्चन ज़्यादा रहते हैं। प्लस इसको पढ़ने से पहले आपको एनसीईआरटी पढ़ लेनी है, ज्योग्राफी की तो छोड़नी नहीं है एनसीईआरटी। अगर टाइम है आपके पास पढ़ सकते हैं तो बाकी एनसीईआरटी भी कवर कर लीजिए, क्योंकि एनसीईआरटी का रोल बहुत बढ़ने वाला है अब। इससे क्या होगा कि देखिए मेंस में भी फ़ायदा मिलेगा आपको, लिखने की आपको प्रैक्टिस हो जाएगी, क्या कैसे लिखना रहता है, क्योंकि बहुत आसान भाषा में लिखी गई बुक है ये और गवर्नमेंट की बुक है। तो ये यहाँ से अगर आपको चीज़ें समझ आ जाती हैं और उसी लैंग्वेज में आप लिखते हैं तो अच्छे मार्क्स यहाँ से मिल जाते हैं। तो ये भी आपके पंद्रह से बीस क्वेश्चन यहाँ से डायरेक्ट मिल जाते हैं भूगोल से, तो इसको मिस नहीं करना है। यही महेश बर्नवाल की बुक ले लीजिए। बात करते हैं लक्ष्मीकांत की, यानी भारत की राज व्यवस्था, यानी भारत के संविधान की। तो ये एम लक्ष्मीकांत की ले लीजिए, एकमात्र बुक है। इसके बाद आपको केवल घटना चक्र के क्वेश्चंस का रिवीजन करना है, जो पुराने क्वेश्चन है, और इसमें कुछ नहीं करना है। फिफ्थ संस्करण ले सकते हैं, अभी छठा आ गया है तो छठा भी आप ले सकते हैं। तो इसको आप कई बार पढ़ डालिए, यही इस तैयारी है, ये मेंस में भी काम आएगी बुक और आपकी प्री भी हो जाएगा इससे, ठीक है। आगे बात करते हैं हम लोग भारतीय राज व्यवस्था के लिए आप रमेश सिंह की ले सकते हैं, बहुत अच्छी बुक है, आपके कॉन्सेप्ट सारे क्लियर हो जाएंगे। प्लस आपको पुराने क्वेश्चन को देखना है, इसमें इसमें जो स्टैटिक पोर्शन होता है एक जो, उसको आपको तैयार कर लेना है घटना चक्र से, लेकिन करंट जो पुराने क्वेश्चन पूछेंगे उनको नहीं पढ़ना है, उनका तरीका देख लेना है कि एग्जाम में कैसे पूछे जाते हैं। बाकी जो एक साल के अंदर जो घटनाएं घटी होंगी उन पे आपको विशेष फोकस करके चलना है कि जीडीपी कितना है, आरबीआई के द्वारा कितना है, वर्ल्ड बैंक ने क्या अनुमान लगाया भारत के परिप्रेक्ष्य में, तो उनको लेके चलना है आपको। इस तरीके के से जो नए रहते हैं करंट अफेयर इकोनॉमिक्स में वो पूछे जाते हैं। यहाँ से आपको अगर करंट प्लस स्टैटिक पोर्शन मिला दिया जाए तो कम से कम आपको 30 से 35 क्वेश्चन आपको डायरेक्ट मिल जाते हैं इकोनॉमिक्स से ही, ठीक है ना। तो इस पोर्शन को आपको हल्के से नहीं छोड़ना है। एनसीईआरटी की बुकें आ, आपको पढ़नी पढ़नी है, वो आप कैसे भी पढ़ लीजिए जब आपकी इच्छा हो। नेक्स्ट बात करते हैं हम करंट अफेयर का रोल। देखिए, एक तरफ अगर आप 60% जीएस को स्टैटिक पोर्शन को जोड़ लें और 40% आपका करंट ही करंट पूछा जाता है, वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी घटना से रिलेट रहता है, उसे इस करंट को जीएस से भी रिलेट करके पूछ लेते हैं, है ना। तो करंट को आपको विशेष अध्ययन करके चलना है यहाँ पे कि क्या-क्या करंट में पढ़ना है। तो ये देखिए, कोई भी मंथली मैगजीन आप ले सकते हैं और घटना चक्र की पढ़ रहे हैं तो घटना चक्र ही ले लीजिए, वही अच्छी बुक है। घटना चक्र की जो मंथली मैगजीन आती है उसको आप सारी खरीद लीजिए पुरानी, जो जनवरी से लेके अब तक, और उनको अच्छे से पढ़िए और शॉर्ट नोट्स भी बनाते चलिए, ठीक है। नहीं तो आपको लास्ट में इस चैनल पे मिल जाएंगे शॉर्ट नोट्स की वीडियो और वो हेल्प करेगी आपकी फुल। और बाद में जो एक साल का कंपाइलेशन आता है घटना चक्र के द्वारा, उसको आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। अब देखिए, कोई एक सोर्स तो है नहीं करंट अफेयर का, सच बात यह है कि कोई एक सोर्स नहीं है। अगर कोई बोलता है एक ही बुक से सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे तो संभव नहीं है, क्योंकि 10 सोर्स भी पढ़ेंगे तब भी सारे क्वेश्चन नहीं मिल पाते हैं। तो यहाँ से अगर 40 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, 40 से 50, और आप यहाँ से कर ले जाते हैं किसी एक मैगजीन को पढ़ के 30 क्वेश्चन भी अटेम्प्ट कर लेते हैं, तो आपको बहुत ही लाभ मिल जाएगा इससे कि बजाय 50 सोर्सों पे भागने के, ठीक है ना। तो ये करंट आपको पढ़ लेना है उसी से। बाकी देखते हैं हम लोग न्यूज़पेपर आप पढ़ते ही रहते होंगे तो न्यूज़पेपर से हैबिट जो पड़ जाती है वहाँ से अपने नोट डाउन करते रहिए करंट को। बाकी ये घटना चक्र तो आपको सारे ही ले लेने हैं, जितने भी सब्जेक्ट के सबको लेके आपको इन्हें पढ़ डालना है, तो इनमें आप मिस मत करिएगा। इन्वायरमेंट का, इन्वायरमेंट की आप एनसीईआरटी ले लीजिए, एनसीईआरटी से पढ़ेंगे इन्वायरमेंट, तो उससे उसके बाद जो करंट की घटनाएँ होती हैं वही इन्वायरमेंट में ज़्यादा पूछी जाती हैं, ठीक है। अब साइंस टेक की बात करें तो साइंस टेक में तो देखिए साइंस में आपका घटना चक्र ही पर्याप्त है, नहीं तो आप एनसीईआरटी के कुछ कुछ चैप्टर हैं उनको आप पढ़ सकते हैं, उसमें भी विशेष रूप से आप बायोलॉजी पे फोकस करिएगा साइंस में, क्योंकि बायोलॉजी से ज़्यादा क्वेश्चन रहते हैं, तो उसके घटना चक्र के आप व्याख्या को बहुत अच्छे तरीके से पढ़िए और बाकी एनसीईआरटी से उसका जो टॉपिक हैं उनको आप पढ़ लीजिए। ये हो गई इसकी बात। अब बात करते हैं, देखिए ये पॉइंटर की बात हो गई थी हमारी। अब देखिए कुछ क्वेश्चन आते हैं यूपी स्पेशल के, यूपी स्पेशल से कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वैसे नॉर्मली आपको तीन चार ही क्वेश्चन मिलते हैं और आप कर ले जाते हैं उनको, ज़्यादा हार्ड नहीं रहते हैं, लेकिन फिर भी आप चाहते हैं तो ये घटना चक्र का ही आता है, उसको ले लीजिए, वहीं से सारी चीज़ें मिल जाती हैं। घटना चक्र का यूपी स्पेशल के नाम से आता है तो उसको आप ले सकते हैं। उसी में आपको अगर नया लेंगे तो बजट वगैरह सब कुछ आपको मिल जाएगा, और ये बजट तो आपको लास्ट में और करंट की जो मंथली मैगजीन होती है वहाँ से भी मिल जाएगा। तो आप यूपी स्पेशल की घटना चक्र की बुक ले सकते हैं। तो ये आपकी पूरी strategy हो गई कैसे क्या जीएस फर्स्ट पेपर में पढ़ना है और बार बार रिवीजन करना है, बार बार दोस्तों इसको मिस नहीं करना है, बार बार रिवीजन को, और वो भी पुराने क्वेश्चन को तो आप रट डालिए, रामबाण है वहाँ से जान लीजिए कि जिसने घटना चक्र रट ली वो Pcs pre तो उसका रुकने वाला है नहीं है, ठीक है ना। ये लोग कहते ही भले होंगे कि ये घटना चक्र वगैरह से अब नहीं आता क्वेश्चन, लेकिन पुराने, पुराना पेपर खुद 2018 वाला उठा के देख लीजिए, आपको 50 से 55% डायरेक्ट इतने से ज़्यादा ही क्वेश्चन रिपीटेड है। उसके बाद चाहिए क्या, यूपी स्पेशल से कुछ कवर कर लेंगे, कुछ आपके करंट के हैं, और आप ये जो बुक पढ़ेंगे यहाँ से हो जाएगा कवर, है ना। तो इस पर विशेष फोकस, फोकस करके चलना है। तो ये हमारी पूरी प्लानिंग हो गई कैसे क्या पढ़ना है। अब देखिए एक प्रोग्राम शुरू करने जा रहे हैं, ये आधुनिक भारत का स्पेक्ट्रम की बुक को पूरा चैप्टर वाइज हम लोग इस पे पढ़, पढ़ेंगे। अगर आपका, आ, आपको पढ़नी है तो आप प्लीज़ कमेंट में बता दीजिए, या आप लाइक कर दीजिए वीडियो को, तो 200 से ज़्यादा लाइक हो जाएंगे, सो हम तभी स्टार्ट इसको कर देंगे। चैप्टर वाइज विद मैपिंग के इसको शुरू करेंगे, क्योंकि बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं, किसी की मैपिंग ख़राब होती है तो आप समझ नहीं आ पाता है हिस्ट्री, तो आपको बस हर चीज़ इसमें एक एक पॉइंट कवर करेंगे हम लोग, देख के चलेंगे सारी चीज़ें, ठीक है ना। तो आप कमेंट करके बता दीजिए किस पे वीडियो चाहिए, वो भी आप बता सकते हैं, ठीक है। Thank you, thank you so much.